कि नमस्कार आप देख रहे हैं जी के नाइक शुड़ोप चैनल तो जैसे कि आप सभी जानते हैं टीजीटी पीजीटी आपकी भरती आने वाली है सीटेट का एक्जाम आने वाला है यूपीटेट का एक्जाम आने वाला है तो इस वीडियो आपको भूगोल का चैप्टर है है भारत के परवत से इनपोर्टेंड कोशन आपको मिलने वाले हैं तो इनपोर्टेंट है ही अधिक दो कोशन आपको मिल जाना है वीडियो का य fast जबुको इन्पोर्टेंट वीडियो में मिल जाएंगे तो वह से जाकर आप उन ç 거예요 कश्षो को भीं कवर कशकते हैं तो चयले सुरू करते हैं हमारे टेलिग्राम गूर्फ से जोड जाएगए वीडियो के डिप्सेशन में टेलीग्राम चैनल का भी लिंक मिल जाएगा वहाँ पर आपको विज्यापन से संबंदित इन्पोटेंट जानकारी मिल जाएगी तो चलिए शुरू करते हैं पहला कोशन है भारत की उत्री शीमा पर इस्तित परवत है तो सही अंसर हो जाएगा वलित परवत भारत में सबसे उची परवत चोटी कौन सी है भारत में सबसे उची परवत चोटी है केटू इसका जो नाम है गाडवी नाश्टिन है तो सही अंसर ओप्सन हो जाएगा गाडवी नाश्टिन यानि केटू भारत में हिमाले की सर्वोच परवत चोटी है देख भारत में जो पर्वत स्री निवीन्तम है वह हिमाले हैं सब्सक्राइब कोन भारत का सर्वोच पर्वत सिखर पूचा गया है तो फ्रेंज कोशन का सब्सक्राइब कंचन जंगा यह आपका काँ पर है सिक्किम में है ऑप्शन डी हो जाएगा कंचन जगगा और नयांस कोशन हैं मिल गीड कोन सिह हिमाले की पर्वत परवत समराज्य में इस्तित्त एथ देखिए असमराज्य में जो सितीत है वह नाम्चा बर्वे है तो नामचा बर्वे कहां पर है यह आस सम है तो option b, सही answer हो जाएगा, नामचा बरौगा नैस question है हिमालीे की पति किस भू सन्नत्ती से होई है ज़ुब जो भू सन्नत्ती होई है यह थेधीज से होई है सही answer उपका option है हो जाएगा थेधीज नेस्ट कोश्चन है हिमाले का पाद परदेश निम्न में से किस नाम से जाना जाता है तो फ्रेंट्स कोश्चन का सही आंसर हो जाएगा ओप्सन डी सीवालीक ओप्सन डी सही आंसर होगा सीवालीक नेस्ट कोश्चन है नंदा देवी इस्तित है कापर है कुमाव हिमाले में तो option A सही आंसर हो जाएगा question 11 नमबर का next question है निमने में से कौन सी परवत चोटी संसार की दूसरी सर्वोट परवत चोटी है so friends question का सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर दूसरी पूछा गया है तो सही आंसर होगा आपका गाडवीन आश्टिन option A सही आंसर हो जाएगा गाडवीन आश्टिन next question है कारा कोरम परवस्रेणी का पूरो नाम है देखे कारा कोरम परवस्रेणी का जो पहले नाम था यह था आपका कृष्णगिरी क्या था कृष्णगिरी option B सही आंसर हो जाएगा next question है हिमाले सेनी में मिलने वाली संक्रण तथा अनुधेर दिये घाटियों को किस नाम से जाना जाता है so friends question का सही आंसर होगा दून के नाम से option है सही आंसर हो जाएगा दून next question है लगु हिमाले सेनी के ढालो पर मिलने वाले छोटी छोटे घास के मैदानों को जम्मु कस्मिर में क्या कहा जाता है तो friends को कहा जाता है मर्ग क्या कहा जाता है मर्ग का जाता है, option ए, सही आंसर होगा, next question है, लगो, हिमाले शेनी के ढ़ालो पर, मिलने वाली छोटी-छोटी घास के मैदानों को उत्राखंड में क्या कहा जाता है, देखे, जम्मू कस्मिर की बात की जाए, तो मर्ग कहा जाता है, अब उत्राखंड की यहाँ पर बात की ज करेंट सब्काइब के नाम से जाने जाता हैं अउसको क्या जाता है नेपाल हिमाले क्या जाता है और कि सागरमाता कहते हैं देखे सागर माथा के नाम से जाने जाता है Mount Everest ठीक है या बरफ की देवी भी इसको का जाता है Mount Everest को सागर माथा के नाम से जाना जाता है Option C सही आंसर हो जाएगा Next question है एडमांड हिलेरी तथा तेंजिंग नौरगे द्वारा विसकी सर्वच परवर चोटी Mount Everest पर सबसे पहले किस वर्स विजय प्राप्त की गई थी तो फ्रेंट्स कोशन का सही आंसर हो जाएगा 1953 इस्वी में Option B सही आंसर होगा Next question है नंदा देवी चोटी है देखे नंदा देवी उत्राखंड में है अब ये चोटी यहाँ पर पूछा गया है ये किस भाग में इस्थित है तो इसकोशन का सही आंसर होगा कुमायू हिमाले का भाग है तो नंदा देवी चोटी जाओ कुमायू हिमाले का भाग है तो Option B सही आंसर होगा Next question हिमाले परवत की एक स्रेणी So friends, सी है मयानमार में मयानमार में इस्थित है अरा कानोयम ठीक है Next question हिम्मू कस्मीर में इस्थित निम्लिकी परवत स्रेणी का पुरू से पश्चिम की और करम होगा देखे यहाँ परूरू से पश्चिम की और जम्मू कस्मीर में पूछा गया है तो चलिए इसका करम लगाते हैं करम किस तरीके से लगाएगा देखिए सबसे पहले जाएगी पुरू से सबसे पहला आएगी पुरू में कारा कोरम स्रेणी उसके बाद में आएगी लदाक स्रेणी और उसके बाद आएगी जासकर स्रेणी और सबसे बाद में आएगी पीर पंजाल सेनी तो यह पुरू से पश्यम की ओर है तो इनको यहाँ पर सेनी बनेगी 3, 4, 1, 2 यानि कि option C आपका सही answer होगा ठीक है नेश क्योशन है भारत की सरवच परवच सेनी कौन सी है देखे भारत की यहाँ पर सरवच परवच सेनी पूछा गया है तो इस question का सही answer होगा गाडविन आश्टिन K2 तो भारत की सरवच परवच सेनी है तो option यह सही answer होगा नेश क्योशन है कुल्लू घाटी निमलिकित परवच सेनी ओं में से बीच अवस्तित है देखे किस सरेणियों के बीच कुल्लू घाटी इस्तित है यह घाटी आपकी है धोलाधर तथा पीर पंजाल के बीच में ठीक है धोलाधर और पीर पंजाल के बीच कुल्लू घाटी आती है option यह सही answer होगा और उत्राखंड का सबसे ऊचा परवच सिखर देखे उत्राखंड का सबसे ऊचा परवच सिखर पूचा कहा है तो आप सभी जानते हैं नंदादेवी होगा option D सही answer होगा नंदादेवी यह उत्राखंड की सबसे ऊची परवच सिखर है next question है सिवालीक सिरेणी का निर्मान हुआ है यह हुआ है से नो जाइक से से नो जाइक से हुआ है ऑप्षन डी सही आंसर हो जाएगा नेस कोशन है हिमाल्य का दूसर सबसे उचा परवस्थिकर कंचन जंगा भारत की किस राज्य मेंस्तित है पहले भी आपको बताया सिक्किम में है तो सईया अंसर आपका को ऑप्षन बी हो जाएगा अरावली नेस्ट कोशन है भारत में निम्ली की तमेंचे कौन सी परवस्रेणी केवल एक राज्य में फैली हुई है तो फ्रेंट्स कोशन का सही आंसर होगा अजन्ता तो अजन्ता जो है ये एक परवस्रेणी है केवल एक राज्य में फैली हुई है महाराष्ट में तो option C صحīne answer होगा जंता नहींज क्योynnशन है भारत में सबसे प्राचीन वلित परवतमाला कोन सी है तो इस question का सही answer होगा अरावली यह सबसे प्राचीन परवतमाला है अरावली next question है अरावली परवत का सर्वो सिखर क्या कहलाता है देखिए अरावली परवत का जो सर्वो सिखर है वो गुरू सिखर है तो सही answer हो जाएगा option A गुरू सिखर next question है पश्चीमी घाट क्या है देखे पश्चीमी घाट है एक भ्रंस कगार का यह एक भhrans का गार है स़्या अंसर हो जाएगा उप्सिन C नैस क्योशन निमलीकित में से किस परवत माला को सहाधी के नाम से जाना जाता है तो यह जो जाना जाता है यह पस्षीमी घाट को जाना जाता है किसको? पस्षीमी घाट को option B पर श्यमी घाट पराय दीप के भारत में उस्तम परवत चोटी है देखेंगे पराय दीप के भारत की सबसे उस्तम यानि सबसे मुची चोटी पूछी गई है तो यह आपकी अन्नाई मुडी सही अन्सर हो जाएगा option A नीलगिरी पाड़ी नेस्कूशन है भारत के सबसे दक्षिनी भाग में इस्तित पाड़िया नीमन में से कौन सी है तो इसकूशन का सही अन्सर होगा कारडेमं option B सही अन्सर होगा कारडेमं नेस्कूशन है पूरी घाट परवसेनी का सर्वोश सिखर है नेस्कूशन का सही अन्सर होगा महंद्रगरी option B सही अन्सर होगा महंद्रगरी पूरी घाट परवसेनी का सर्वोश सिखर है कारडेमं पाड़ी कहां वस्तित है तो ये दक्षिनी भाग में इस्तित पाड़ियों में से सबसे दक्षिन में है तो ये पूछीए कि कहाँ इस्तित है तो सही अंसर हो जाएगा आपका केरल में सही अंसर option C केरल में है और गिर्णार पारिया कहा इस्तित है important है इस question का सही अंसर होगा गुजरात गैसे गिर्णार गैसे गुजरात इस तरीके साब याद रख सकते हैं तो गिर्णार पाधि कहां पर है घुजरात में है गारों खासि जैनतिय पाधि कहां इस्तित है या किस राज्ज्य में इस्तित है तो यह जू है आपकी मेगहलय में । प्राइदीप का भारत की सबसे सर्वोज परवस्थिकर पूछा जाए तो अन्नाई मुड़ी होगा ठीक है यह दक्षिन भारत का बीच सीमन ने धारन करने वाली तीन परवस्रेणी है तो ये स्रेणी आपकी खासी पट्कोई और आराकार नायोम Option A सही आंसर होगा Next Question अरावली शेणी किस राज़य में इस्तित है दिखिए अरावली शेणी जो इस्तित है ये इन्पोरेंट कोश्यण है ये इस्तित आपकी राजस्तान में कहाँ पर है राजिस्तान में है option A सही answer होगा नंदा देवी सीकर इस्तित है आप सभी जानते हैं पहले वी बता चुका हूँ उत्राखंड में है तो सही answer option B हो जाएगा उत्राखंड नेश क्वेशन हिमाले की उची चोटी कंचन जंगा कहां इस्तित है देखें इमाले की जो उची चोटी कंचन जंगा है वो सिक्किम में है कहां पर है सिक्किम में सही answer option C हो जाएगा तो लगबग इक्क्यावन कोशन हमने यह आपर cover किये जो important है आपके exam में बहुत ही help करेंगे आपकी वीडियो अच्छी लगए तो लाइक और से जरूर कर दें चैनल को सब्सक्राइब कर ले थैंक्स पूर वाचिंग